अपनी नर्सरी टूर का एक वीडियो शेयर किया था कि मैं नर्सरी बिजिट गई थी तो वहां से मैं कुछ प्लांट्स खरीद के लाई हूं उसी को मैं आज आपको इस में वीडियो में दिखाऊंगी और उनकी रेट भी बताऊंगी कि मुझे कितने का मिला और मेरा कौन-कौन सा प्लांट मैं ले आई तो सबसे पहले मैं छोटे प्लांट से सुरू कर रही हूं यह है अरेलिया का प्लांट यह देखिए वेरी गेटिट अरेलिया है ये तो सबको मालूम है कि ये केवल पत्तियों वाला प्लांट होता है इसको आप हैंगिंग में भी लगा सकते हैं तो ये मैं ले आई ये मुझे मिला 40 रूपर का ये मैं ले आई हूँ कोलियस का प्लांट ये मुझे थोड़ा अलग एक दिन मैं 4 बेराइटी का ले आई थी ये मुझे कुछ अलग दिखा तो इसको मैं ले आई इसका प्राइज 20 रूपर बता रहा था और ये मैं ये स्पाइडर प्लांट मेरे पास नहीं था ड्रेसीना तो बहुत हैं लेकिन स्पाइडर नहीं था मेरे पास तो मैं इसको ले आई ये दस रूपर का है और ये मैं ड्राइटी का ये बहुत दिन से ढूण रही थी इसमें एक प्लांट और ये दो हमारे पास है एक जो बिल्कुल ग्रीन लंबी लंबी पत्तियों वाला होता है और ये जो पीली धारी वाला होता वो दो वेराइटी थी ये ड्राइटी नहीं थी तो इसको मैं ले आई हूँ उसके बाद सबसे बड़ा द्रीम मेरा ये पान पान का प्लांट में ले आई हूँ हाँ सारी फ्रेंस ये मुझे मिला पचास रुपए का ये इसने प्लांट पचास रुपए का मिला और ये मैं पान का ले आई हूँ मैंने एक दो बार कहीं कहीं से कटिंग लाके लगाई लेकिन वो लगी नहीं क्योंकि कोई अपने प्लांट की हेल्दी कटिंग मुझे दिया नहीं बस पत्ली-पत्ली कटिंग देते थे तो वो चली नहीं लगी नहीं तो मैं ले आई ये भी मुझे पचास रुपए का मिला और ये क्रोटन किये वाली वेराइटी मेरे पास नहीं थी, एक गोर्डन डस्ट है और ये एक और है इसी तरह से रंगी, लेकिन उसकी पत्तियां कुछ दूसरी तरह की हैं, तो इसको में ले आई मुझे अच्छा लगा, तो ये भी मुझे पचास रुपए का मिला, उसके बाल में ले आई, एक जोड़ा मेरे पास रेड कलर का है, तो प्लांट मेरा वो खराब हो रहा था, तो उसकी कटिंग मैंने लगाई है, अभी फिरहाल फ्लावरिंग नहीं हुई है, तो इसको में ले आई हूँ, एक जोड़ा एक पिंक कलर वाला, ये देखिए एक इसमें बना हुआ है, प्लांट बहुत हंदी है, ये भी मुझे पचास रूपय का मिला, ये गुड़हल मैं ले आई हूँ, ये गुड़हल जो एक बड़ा पैटल नीचे होता है, नीचे उसके बाद भी एक दूसरा होता है, वही वाला है, पिंक कलर का बहुत प्यारा कलर म मुझे लगा तो इसको में ले आई, ये मुझे मिला साथ रूपय का, और एक क्रोटन की ये वाली वेराइटी मेरे पास नहीं थी पतली पत्तियों वाला, है तो ये गोल्डन डस्ट की तरह ही, लेगिन उसकी पत्तियां चोड़ी होती है, इसकी पत्तियों है, लेगिन ये बहुत सुंदर ये पत्ली पत्तियों वाला, जाड़ी नुमा मुझे बहुत अच्छा लगता था इसको मैंने लिया, ये भी मुझे पचास रूपय का मिला, और ये एक प्लांट ये मैंने लिया, इसको वो सिंचेरिया बता रहा था, फ्लावरिंग प्लांट है जाड़े का बिंटर का तो ये जो है इसमें कह रहा था रेड कलर के फ्लावर से आएंगे, सिंचेरिया ये मुझे मिला हंडर्ड रूपीज का, यही सबसे बड़ महंगा मेरा प्लांट था, तो ये हंडर्ड रूपीज का मिला, तो सारे प्लांट मैं ले आई हूँ, चार चारा प्लांट उसके ले आई थी, और ये क्या बोलते हैं इसका, कोलियस के, चार ले आई थी और उसके बाद ये मैंने इतनी सौपिंग की, अभी सीजनल प्लांट आए हैं, कुछ-कुछ सिलोसिया के, और उसके लेकिन मैंने लिया नहीं, बाद में उनको मैं खरीदूंगी, पिटूनियां और आजाएगा तम, ठीक है दोस्तों मैंने अपना ये प्लांट सौपिंग का वीडियो आप से शेयर किया, पसंद आए तो, कैसा लगा, आप कमेंट करके जरूर बताईए कि मेरे पहुधे आपको कैसे लगें, मेरी खरीदारी और इनका रेट, प्लीज मेरे हैपी गार्डनिंग, ठेक केर